नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel INFO ACADEMY में। आज मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं ओलंपिक खेलों में भारतीय खिलाड़ियों द्वारा किए गए प्रदर्शन की जानकारी लेकर। भारत ने अपने पहले ओलंपिक खेल में हिस्सा लेते हुए दो पदकों के साथ अभियान की शुरुआत की थी। तब से लेकर आज तक भारत ने 25 ओलंपिक खेलों में हिस्सा लेते हुए कुल 41 पदक जीते हैं, जिनमें गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। आइए विस्तार से जानते हैं कि किस-किस भारतीय खिलाड़ी ने कब-कब और किस खेल में क्या पदक जीता। भारत ने ओलंपिक में अपने सफर की शुरुआत साल 1900 में पेरिस में आयोजित खेलों के साथ की। इस ओलंपिक में नॉर्मन प्रिचार्ड में भारतीय खेलों का प्रतिनिधित्व किया। आधुनिक ओलंपिक में पहले भारतीय खिलाड़ी नॉर्मन प्रिचार्ड ने पुरुषों की 200 मीटर दौड़ और 200 मीटर बाधा दौड़ यानी कि हर्डल रेस में देश को पहले दो रजत यानी कि सिल्वर मेडल दिलाए। आइए अब हम जानते हैं ओलंपिक खेलों में भारतीय पुरुष हॉकी के प्रदर्शन के बारे में। भारत के ओलंपिक इतिहास में हॉकी को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है। यही एक खेल है जिसमें हमने राज किया। हॉकी में भारत ने अब तक आठ स्वर्ण पदक सहित कुल तेरह मेडल अपने नाम किए हैं। भारतीय पुरुष हॉकी टीम 1928 के ओलंपिक खेलों जो एम्स्टर्डम में आयोजित हुए पहला गोल्ड मेडल जीता। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने दूसरा गोल्ड मेडल 1932 में लॉस एंजलिस ओलंपिक खेलों में जीता। तीसरा गोल्ड हॉकी टीम को 1936 के बर्लिन ओलंपिक खेल में जीता। 1948 के लंदन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने अपना चौथा गोल्ड मेडल जीता। हेलसिंकी ओलंपिक उन्नीस सौ बावन में हॉकी ने लगातार अपना पांचवा गोल्ड मेडल हासिल किया। 1956 में मेलबर्न ओलंपिक में भारत के खाते में आया छठा गोल्ड। रोम ओलंपिक 1960 में भारत का लगातार सातवीं बार स्वर्ण पदक जीतने का सपना टूट गया और सिल्वर मेडल मिला। टोक्यो ओलंपिक 1964 में भारतीय टीम ने सातवीं बार स्वर्ण पदक जीता। 1968 के मेक्सिको ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम को कांस्य पदक मिला। 1972 के म्यूनिख ओलंपिक में भारतीय हॉकी ने रजत पदक के साथ लगातार दसवां पदक जीता। मॉस्को 1980 के ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी ने गोल्ड मेडल जीता।
यह भारत के लिए ओलंपिक में आखिरी हॉकी स्वर्ण पदक था। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। भारतीय हॉकी टीम ने हाल ही में संपन्न हुए पेरिस ओलंपिक 2024 में कांस्य पदक जीता। इस प्रकार भारतीय हॉकी ने कुल तेरह पदक जीते, जिसमें से आठ गोल्ड मेडल, एक सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते। आइए हॉकी के बाद अब जान लेते हैं बाकी ओलंपिक मेडल विजेताओं के बारे में। अगले ओलंपिक पदक विजेता हैं केडी जाधव। इनका पूरा नाम है खाशाबा दादा साहेब जाधव। केडी जाधव ने हेलसिंकी ओलंपिक जो उन्नीस सौ बावन में संपन्न हुए, उसमें पुरुष बैंटमवेट कुश्ती में कांस्य पदक जीत के साथ ओलंपिक खेलों में भारत के पहले व्यक्तिगत पदक विजेता बने। अगले ओलंपिक मेडल विजेता हैं लिएंडर पेस। लिएंडर पेस ने मेन सिंगल टेनिस में ब्रॉन्ज मेडल एटलांटा ओलंपिक उन्नीस सौ छियानवे में जीता। इससे पहले संपन्न हुए तीन ओलंपिक में भारत ने कोई भी मेडल नहीं जीता था। अगले इंडियन ओलंपिक विजेता है कर्णम मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी ने सिडनी ओलंपिक 2000 में विमेन चौवन किलोग्राम वेट लिफ्टिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। इसी के साथ कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनने का गौरव हासिल किया। डॉट नेक्स्ट ओलंपियन हैं राज्यवर्धन सिंह राठौर। राज्यवर्धन सिंह राठौर ने पुरुषों के डबल ट्रैप शूटिंग प्रतियोगिता एथेंस ओलंपिक 2004 में सही निशाना लगाकर भारत के लिए पहला व्यक्तिगत रजत पदक सुनिश्चित किया। अगले ओलंपिक पदक विजेता है अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक में भारत का सबसे यादगार पल बीजिंग 2008 में आया, जब अभिनव बिंद्रा ने पुरुषों के 10 मीटर एयर राइफल में ऐतिहासिक व्यक्तिगत गोल्ड मेडल जीता। Next Olympian Vijender Singh. Vijender Singh ने बीजिंग 2008 में मिडिलवेट बॉक्सिंग ब्रोंज मेडल अपने नाम किया। अगले ओलंपिक पदक विजेता है सुशील कुमार पहलवान। सुशील कुमार ने व्यक्तिगत स्पर्धा में दो बार ओलंपिक पदक जीता है। पहला ब्रोंज मेडल छियासठ किलोग्राम कुश्ती में बीजिंग 2008 में और दूसरा सिल्वर मेडल लंदन 2012 में जीता। नेक्स्ट ओलंपिक मेडलिस्ट हैं विजय कुमार। 2012 के लंदन ओलंपिक में 25 मीटर रैपिड पिस्टल में विजय कुमार को रजत पदक मिला। अगली ओलंपिक पदक विजेता हैं साइना नेहवाल। साइना नेहवाल को 2012 के लंदन ओलंपिक में विमेन सिंगल बैडमिंटन में ब्रॉन्ज मेडल जीता। Next Mary Kom. London 2012 Olympic में मैरी कॉम ने विमेन फ्लाईवेट वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल जीता।
अगले ओलंपिक पदक विजेता है योगेश्वर दत्त। योगेश्वर दत्त ने लंदन ओलंपिक 2012 में मेन 60 किलोग्राम रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल मिला। नेक्स्ट ओलंपियन हैं गगन नारंग। गगन नारंग ने लंदन ओलंपिक 2012 में men 10 metre air rifle shooting में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगली ओलंपिक पदक विजेता है साक्षी मलिक। साक्षी मलिक ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनी। उन्हें रियो ओलंपिक 2016 में अट्ठावन किलोग्राम वर्ग रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगली भारतीय ओलंपिक चैंपियन है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। सिंधु ने रियो ओलंपिक 2016 में विमेन सिंगल बैडमिंटन में सिल्वर मेडल और टोक्यो ओलंपिक 2020 में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट मीराबाई चानू। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में विमेन उनचास किलोग्राम वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल अपने नाम किया। नेक्स्ट लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में विमेन वेल्टरवेट बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट रवि कुमार दहिया। रवि कुमार दहिया ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में मेन सत्तावन किलोग्राम रेसलिंग में सिल्वर मेडल देश की झोली में डाला। अगले खिलाड़ी हैं बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में मेन पैंसठ किलोग्राम रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगले भारतीय ओलंपिक पदक विजेता खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा। अभिनव बिंद्रा के बाद नीरज चोपड़ा ओलंपिक खेल में व्यक्तिगत रूप से स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे एथलीट हैं। नीरज चोपड़ा ने जैवलिन थ्रो प्रतियोगिता के टोक्यो ओलंपिक 2020 में गोल्ड मेडल और पेरिस ओलंपिक 2024 में सिल्वर मेडल जीता। वह ओलंपिक में दो पदक जीतने वाले पहले ट्रैक एंड फील्ड एथलीट बन गए। नेक्स्ट मनु भाकर। मनु भाकर ने पेरिस ओलंपिक 2024 में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्तौल शूटिंग स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट मनु भाकर और सरबजोत सिंह। मनु भाकर और सरबजोत सिंह ने पेरिस 2024 ओलंपिक में mixed team 10 metre air pistol स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट स्वप्निल कुसले। स्वप्निल कुसले ने पेरिस ओलंपिक 2024 में मेन 50 मीटर राइफल शूटिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट अमन सहरावत। अमन सहरावत ने पेरिस 2024 ओलंपिक में मेन फ्रीस्टाइल सत्तावन किलोग्राम कुश्ती यानी कि रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। तो दोस्तों, यह तो थी भारत के ओलंपिक पदक विजेताओं के विषय में जानकारी। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।
अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और इसके साथ ही इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप सदा खुश रहिए, मस्त रहिए और स्वस्थ रहिए। जय हिंद।